अगर आप अपनी बाइक में बैटरी बदलते बदलते परेशान हैं, हर छः महीने या एक साल में आपकी बैटरी ख़राब हो जाती है और बाइक की जो बॉडी है वो भी अब एसिड की वजह से वहाँ से गलने लगी है, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बैटरी दिखाने जा रहा हूँ जिस बैटरी को लगाने के बाद में आपको जीवन भर कभी कोई बैटरी बदलने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कीमत की अगर मैं बात करूं तो आपकी लेड एसिड बैटरी, जो आप ट्रेडिशनल बैटरी आप अपनी बाइक में लगाते हैं, उनसे ये बैटरी सस्ती पड़ने वाली है। और इस बैटरी में सबसे मजे की बात यह है कि आप इसको खुद से भी बना सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूं कि बैटरी कैसे बनेगी, कितना किस किस बाइक में आप इस बैटरी को लगा सकते हैं, कितनी लाइफ रहने वाली है, कितनी प्राइसिंग रहने वाली है, और आपको खुद से भी अगर ये बैटरी बनानी है तो किस तरह आप खुद से इस बैटरी को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepak chaudhary और आप लोगों से रिक्वेस्ट कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको खुद से ये बैटरी बनानी है तो उसके लिए आपको जरूरत पड़ने वाली है चार लिथियम फॉस्फेट के सेल की। अब लिथियम फॉस्फेट में दो तरह के सेल आपको मिलते हैं, एक मिलता है आपको फॉस्फेट का और एक मिलता है लिथियम आयन का। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि लिथियम आयन की बजाय आप लिथियम फॉस्फेट का, आप ये देख रहे हैं थ्री पॉइंट टू वोल्ट का ये सेल है, एक सेल, और छह हज़ार एम एच इस जो सेल की पावर है वो है। तो आपको चार इस तरह के सेल आपको लेने हैं, सेल ए ग्रेड के होने चाहिए और अगेन मेरा रिकमेंडेशन कि लिथियम फॉस्फेट के सेल हों। दो आपको ये सेल होल्डर चाहिए, तो आप ये देख रहे हैं दो सेल होल्डर, ये आपको इनकी जरूरत पड़ने वाली है सेल होल्डर्स की, एक और दो। और इसके साथ ही आपको ये तीन निकल स्ट्रिप जो आप ये देख रहे हैं, तीन आपको निकल स्ट्रिप की जरूरत पड़ने वाली है। और इसके साथ ही कुछ और चीज़ों की आपको जरूरत पड़ेगी, तो ये सारी चीज़ें मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएंगी। इस बैटरी को आप खुद से भी बना सकते हैं और आप ये चाहेंगे कि साहब ये बैटरी जो है हमें कंपनी से मिल जाए तो आपको वो भी मिल जाएगी। तो बात यह है कि ये बैटरी एक ऐसी बैटरी है कि जिस बैटरी को बनाने के बाद में अगर आपने अपनी बाइक में लगा दी तो आपकी बाइक तो ख़त्म हो जाएगी, कबाड़े में बिक जाएगी एक दिन दस बीस साल बाद, पर ये बैटरी हो सकता है कि तब भी आपकी चलती रहे। तो, तो फ्रेंड्स, अब इस बैटरी को बनाने के लिए आपको करना यह है कि आपको जो आपके सेल होल्डर हैं, सेल होल्डर को आपने एक दूसरे में फिक्स कर लिया और, और ये चार आपने सेल को सेल होल्डर में फिक्स कर देना है। तो आप ये देखें, अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि एक सेल का प्लस, एक का माइनस, एक का प्लस, एक का माइनस, इस तरह आपको करना है। और इसके ऊपर आप दोनों साइड से इसको सेल होल्डर से आप कवर कर देंगे। तो दोनों साइड से सेल होल्डर से कवर। अब यहाँ पे क्या है कि ये आपका चार सेल एक सेल होल्डर के अंदर फिट होके एक छोटा जो है बैटरी बैंक बन जाता है। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, वीडियो में बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अब इसी के साथ ये जो मशीन है आप देख रहे हैं, ये मशीन का बहुत बड़ा रोल होता है। अब बहुत सारे लोग अगर खुद से बैटरी बनाने की आपने वीडियोस देखी होंगी तो वो क्या करते हैं कि आपको आयरन से बोलेंगे कि साहब आयरन से आप टाँका लगा दीजिए। तो आयरन से अगर आप टाँका लगाएंगे तो आपकी बैटरी जो है वो लॉन्ग लाइफ नहीं रहने वाली है, क्योंकि आयरन का टाँका दो चार साल में खुल जाएगा। पर ये हॉट स्पॉट वेल्ड मशीन से अगर आप टाँका लगाते हैं तो ये टाँका जो है आपका कभी नहीं खुलने वाला है। तो अब इसको आपको टाँका लगाना है इसमें, तो आप देखिए अगर आपके पास में हॉट स्पॉट वेल्ड मशीन आपके पास तो होगी नहीं, तो आप उसमें ये है कि टेम्परेरीली आप आयरन से सोल्डरिंग कर सकते हैं, और पर इसमें निकल स्ट्रिप का ही आप यूज़ करें। बहुत सारे लोग यहाँ पे कॉपर का वायर का यूज़ करते हैं, तो अगर आप कॉपर वायर का यूज़ करते हैं तो आपको जो है फिर वो दिक्कत होने वाली है, क्योंकि कॉपर वायर जो है एक टाइम के बाद में उसके टाँके जो हैं उसमें से जो पूरी तरीके से करंट है वो फ्लो नहीं करेगा। तो आपको चारों सेलों को प्लस में माइनस जो है वो आपको कनेक्ट कर लेना है। और आप ये देखें कि ये पहले वाले सेल जो हैं, पहले वाले सेल आपने प्लस में माइनस, ये अगर सेल का मैं नंबर डालूं, अगर आप मैं आपको नंबरिंग की बात करूं तो ये सेल नंबर वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, आप इस तरह कर सकते हैं। तो चारों को प्लस माइनस आपको कनेक्ट करना है। तो यहाँ से ए से बी में कनेक्ट हो गया, वन से टू में हो गया। अब आपके रिवर्स में देखेंगे तो टू से यहाँ पे थ्री में हो गया। अब थ्री से फोर में कनेक्ट करना है, मतलब कि चारों सेल जो है वो इंटरकनेक्टेड हो जाने चाहिए एक दूसरे से, और तभी आपका जो है बैटरी जो है वो बारह वोल्ट की बैटरी बनेगी। तो जैसे कि आप देख रहे हैं सेल हैं, उस सेल एक दूसरे से इंटरकनेक्ट कर दिए गए हैं, और अब ये सेल जो है वो इस तरह जोड़ दिया गया है कि बारह वोल्ट जो है बन जाता है। अब ये एक हमारा प्लस और एक माइनस फ्री हो जाता है, ये हमारा प्लस फ्री हो गया है और एक ये माइनस फ्री हो गया है। अब यहाँ से बहुत सारे लोग जो है वो वीडियो को स्किप कर देंगे कि साहब अब तो काम हो गया, बैटरी बन गई। पर फ्रेंड्स अभी ये बैटरी नहीं बनी है। अगर इस तरह आप बैटरी बना के लगाएंगे तो डेफिनेटली आपकी बैटरी जो है फेल हो जाएगी। अभी इस बैटरी में बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी है और उनको ध्यान देना है कि किस तरह जो है आपको ये बैटरी आगे बनानी है। तो अभी आप देखें आपको एक आयरन की जरूरत पड़ने वाली है इसमें, तो ये आयरन जो है ये लगवा दिया है मैंने।
और आयरन जो है ये हमारा गर्म हो रहा है। अभी यहाँ पे आयरन की जरूरत पड़ने वाली है आपको, और दूसरा जो आपको जरूरत पड़ने वाली है वो एक बी एम एस की जरूरत पड़ने वाली है। अब बहुत सारे वीडियोस आपने यूट्यूब पे देखे होंगे कि वहाँ पे बी एम एस का कोई नाम भी नहीं बताता है, चार सेल लिए और चार सेल से अपनी बैटरी जो है बना दी। तो फ्रेंड्स वो यूट्यूब पे वीडियो बनाने तक तो ठीक है वो चीज़ कि भाई चार सेल आपने लिए, चार सेल से आपने बारह वोल्ट बना दी, कोई चीज़ टेम्परेरी आपने दिखा दी। पर अगर आपको लॉन्ग लाइफ उस बैटरी को यूज करना है तो अगर आपने बी एम एस वहाँ पर नहीं लगाया है तो बी एम एस ना लगाने से क्या होगा कि आपकी जो बैटरी का जो सेल है, जो चारों सेल हैं वो आपके डिसबैलेंस हो जाएंगे। तो अगर आपकी बैटरी के सेल जो है वो डिसबैलेंस होते हैं तो उस कंडीशन में आपकी बैटरी जो है वो दो तीन साल में ही जो है वो आपकी बैटरी ख़राब होनी शुरू हो जाएगी और तीन चार साल में आपकी बैटरी ख़त्म। तो हमेशा आप ये याद रखें, कभी भी लिथियम सेल से आप जब भी बैटरी बनाते हैं तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आप बिना बी एम एस के कोई भी बैटरी ना बनाएं। अगर बिना बी एम एस के आप बैटरी बनाएंगे तो आप ये निश्चित समझ लीजिएगा कि आपकी बैटरी जो है वो अप टू the mark नहीं चलने वाली है। एक टाइम के बाद में आपकी बैटरी जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे आयरन का जो है आपको यूज करना है। अगर आप खुद से बैटरी बना रहे हैं तो आपको इसका जो बी एम एस है, जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका, वो ये देखना है कि इसका बी एम एस जो है वो किस तरह आपको लगाना है। तो अभी आपको एक हार्नेस लेनी है, बी एम एस के साथ ही हार्नेस मिलेगी और ये फर्स्ट जो है
डी माइनस, इसके बाद से सेकंड में यहाँ से एक नंबर हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ से ये सेकंड नंबर हो जाएगा और इसके बाद ये हमारा थर्ड नंबर हो जाएगा। थर्ड नंबर के बाद ये हमारा फोर हो जाएगा। फोर के बाद ये हमारा फाइनल पॉजिटिव हार्नेस का लगेगा यहाँ पे।
ये वायर हार्नेस का कनेक्शन हो गया आपका पूरा। इसके बाद से हम इसमें कनेक्ट करेंगे बी एम एस।
तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको जो बी एम एस यूज़ करना है वो करना है आपको फोर एस का बी एम एस यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें आपको बी एम एस लगाना है और ये बी एम एस जो है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि आपको बैटरी ऐसी बनानी है कि जो लॉन्ग लाइफ चले, जो आपकी इतनी लंबी लाइफ चले कि आपकी बाइक ख़राब हो जाए और आपकी बैटरी ख़राब ना हो। तो उसके लिए आपको ये फोर एस का एल एफ पी का जो है वो बी एम एस लेना है और इसकी चार्जिंग जो है और डिस्चार्जिंग, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये तीस एम्पियर की चार्जिंग और डिस्चार्जिंग है इसमें। तो तीस एम्पियर से ये बैटरी को चार्ज कर सकता है और तीस एम्पियर से बैटरी को डिस्चार्ज कर सकता है। तो आपको बी एम एस और इस पर फाइनली लगा देना है और हमारी बैटरी जो है वो ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गई है। बाकी आगे वीडियो में आपको मैं इस बैटरी को प्रैक्टिकली बाइक में लगा के वो टेस्ट करके दिखाऊंगा कि बैटरी जो है किस बाइक में कितनी सक्सेसफुल है। तो वीडियो में आप कंटिन्यू बने रहिएगा, क्योंकि एक बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए होने वाला है। और इस वीडियो में आप खुद से बैटरी बनाना सीख रहे हैं और ये जो बैटरी बनाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ एक जेन्युइन तरीका है। इसी तरीके से अगर आप बैटरी बनाएंगे तो आपकी लॉन्ग लाइफ बैटरी रहेगी। बाकी अगर जुगाड़बाजी से आप बैटरी बना देंगे तो जुगाड़बाजी की जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं चलती है। वो यूट्यूब बनाने तक तो ठीक है, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, उसके बाद में अगर प्रैक्टिकली आप लाइफ में उसको बैटरी को यूज़ करेंगे तो बैटरी आपकी ज़्यादा नहीं चलने वाली है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें बी एम एस का हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और बी एम एस के लिए आप ये देखें कि जो बैटरी के माइनस में जो है बी एम एस का माइनस कनेक्ट कर दिया है और बैटरी के प्लस में जो है आप देखें एक फोर एम एम का वायर, एक फोर एम एम का वायर जो है बैटरी के प्लस में कनेक्ट कर दिया है। तो ये हमारी बैटरी जो है वो ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो जाती है। अब इस बैटरी को हम लोग जो है वो रैप कर लेंगे और रैप करके इसको बैटरी में लगा के हम लोग टेस्ट करेंगे कि हमारी बैटरी जो है वो कैसी बनी है और बैटरी हमारी जो है वो कैसी परफॉर्म करती है। तो अब जब भी भी आप लोग ये परमानेंट इस तरह का बैटरी बना रहे हैं, अगर आप खुद से बना रहे हैं, अगर किसी कंपनी से आप बनी हुई ले रहे हैं, माना हमारी कंपनी से ले रहे हैं तो तो कोई बात ही नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी ही। बाकी अगर आप खुद से बना रहे हैं तो आप ये ध्यान रखें कि जब भी आपका ये सेल आप इस तरह बना लें तो आप उसको प्रॉपर टेपिंग करनी है ताकि बैटरी जो है वो आपकी बिल्कुल भी हिले डुले नहीं।
बी एम एस को आपको पूरी तरीके से टाइट जो है वो लगाना है, क्योंकि बी एम एस अगर आपका लूज रहता है तो भी आपकी जो बैटरी है उसकी ख़राब होने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। इसी के साथ आप एफ आर पी शीट का ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि किसी भी मिसहैपनिंग कंडीशन में आपकी जो बैटरी है उसमें जलने की संभावनाएं जो है वो ना के बराबर आपकी हो जाए। तो इसमें ये मल्टी तरह की जो है वो टेप का यूज़ किया जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कई तरह की अलग अलग टाइप की टेप हैं जिनका हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो अब आप देखें ये जो हार्नेस है इसको बी एम एस से हमने कनेक्ट कर दिया है और फिलहाल जो है हमारी बैटरी ये ओके हो गई है। अब इस बैटरी को हम लोग टेस्ट करेंगे, बाइक है, बाइक में किस तरह का परफॉर्मेंस ये बैटरी देती है। तो फ्रेंड्स अगर आप ये खुद से बैटरी को बना रहे हैं तो आपने देख लिया कि आपको इतनी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है, और अगर आपके पास ये सारी चीज़ें हैं और आप इस तरह बना सकते हैं तो आप खुद से भी बना लीजिए। बाकी अगर आप चाहेंगे कि साहब ये बैटरी जो है हमें कंपनी से मिले, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप प्रैक्टिकल नहीं हैं, उतनी ज़्यादा आप टेक्निकल नॉलेज नहीं रखते हैं, तो फिर आप बैटरी को खुद से ना बनाइए। फिर आप कंपनी से, आप हमारी कंपनी से इस बैटरी को बाई कर सकते हैं या किसी भी और कंपनी से बाई कर सकते हैं। तो बैटरी बनकर रेडी हो गई है और अब हमने बैटरी को टेस्ट करने के लिए बाइक मंगा ली है। बाइक में लेड एसिड बैटरी लगी हुई है। जैसे मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि बाइक में लेड एसिड बैटरी पहले से लगी हुई है। इस बैटरी को हटा के देखेंगे कि जो बैटरी है आप देख रहे हैं किसी कंपनी की लगी हुई है, जो भी कंपनी है। अब इसके साइज़ से हमारी बैटरी जो है वो छोटी होने वाली है, तो आपको अपना साइज़ जो है वो एडजस्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये आप देखें, ये बैटरी जो है और एग्जिस्टिंग बैटरी को हमने नहीं निकाला है। हाँ अब अब
एकदम भरोसा दिखा।
तो अब बैटरी से टेस्ट, तो अब अपनी इस बैटरी से टेस्ट करके देखेंगे कि क्या ये बैटरी जो है इतनी पावरफुल है कि बाइक में सेल्फ मारेगी, हॉर्न बजाएगी, क्या वो सारे काम करेगी। तो तो आपको नट बोल्ट की हेल्प से जो है इसको टाइट कर लेना है ताकि बैटरी के अंदर जो है वो बैटरी के जो टर्मिनल हैं उनमें कहीं कोई लूजिंग जो है वो ना हो। और ये हमारी बैटरी जो है ये रेडी है। अब बैटरी अब बाइक में सेल्फ जो है वो लगा के देखते हैं। अब बाइक में जो है हमारी लाइट जो है वो आ गई है, जैसे मैंने आपको स्विच बंद करके दोबारा से चला के दिखाऊँ आपको, आ गई है। और मैं अब सेल्फ जो है वो लगा के देखता हूँ और ये देखिए बैटरी स्टार्ट, हर एक लाजवाब बैटरी। और अभी एक बार और देखते हैं, दो चार बार देखते हैं कि इसकी बैटरी कितनी पावरफुल है, कितनी बार सेल्फ लगा सकती है। ये दोबारा भी सेल्फ लगाया मैंने, दोबारा फिर से स्टार्ट। में जैसे ही सेल्फ मार रहे हैं तो ये दो सेकंड के अंदर इसको चार्ज कर देती है, मतलब एक सेकंड ही लग रहा है, केवल एक सेकंड में जो है बाइक स्टार्ट हो रही है हमारी। तीन बार मैंने सेल्फ लगाया और भी एक दो बार टेस्ट करके देखते हैं। ये चौथी बार लगाया, चौथी बार स्टार्ट, पांचवी बार। और मुझे लग रहा है कि मैं करीब दस से पंद्रह बार बीस बार भी सेल्फ मारूंगा तो फिर ये जो है बैटरी सेल्फ उसमें लगाती रहेगी। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि इस बैटरी की जो है वो कॉस्ट क्या है। तो इस बैटरी की कॉस्ट भी आपको नॉर्मल बैटरी से सस्ती ही मिलने वाली है। इस बैटरी की जो कॉस्ट है वो है पच्चीस सौ रुपये प्लस जी एस टी। तो पच्चीस सौ रुपये आप समझिए कि नॉर्मली आपको ट्वेल्व ए एच से लेके अगर आप लेने जाएंगे ट्वेंटी फोर ए एच की बैटरी तो आपको इससे ज़्यादा ही कॉस्ट में मिलने वाली है। अब ये जो बैटरी जो मैंने आपको इसकी कॉस्ट बताई ये पच्चीस सौ रुपये प्लस जी एस टी में आपको कंपनी से मिल जाएगी। और ये बैटरी ऐसी है कि कभी आपकी जो टर्मिनल्स हैं उन पर कोई सल्फेट नहीं आना है, आपको कोई मेंटेनेंस नहीं करनी है और आपकी बाइक जो है वो उसकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, पर इस बैटरी की लाइफ जो है वो ख़त्म होने वाली नहीं है। तो फ्रेंड्स अब बात यह है कि आप इस बैटरी को कहाँ से बाई कर सकते हैं। तो इस बैटरी को बाई करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है। हमारी website W W W dot nexus solar energy dot in, यहाँ पे जाके आप आपके नियर आप अपना पिन कोड डालिएगा तो आपके नियर में कंपनी के जो भी डीलर डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनके नाम नंबर आपको मिल जाएंगे, तो आप उनसे ये बैटरी मंगवा सकते हैं। अगर आपके नियर में कोई कंपनी के डीलर डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है तो आप सीधा वेबसाइट से भी इस बैटरी को ऑर्डर कर सकते हैं, या वेबसाइट में सेल्स मैनेजर के नंबर दिए हुए हैं, आप उनको कॉल करके बैटरी मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक दो बार और मैं टेस्ट कर लेता हूँ वीडियो के लास्ट तक कि क्या ये बैटरी जो है वो सेल्फ लगा रही है। आप देखें ये जितनी बार मैं कर रहा हूँ, और आप इसकी मजे की बात यह है कि एक सेकंड लग रहा है इसको बैटरी को स्टार्ट करने, क्योंकि बहुत पावरफुल करंट जो है इसके इंजन को जा रहा है, इसके प्लग को जा रहा है, तो एक सेकंड में जो बाइक है वो स्टार्ट हो गई है। तो मुझे फ्रेंड्स पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आखिर तक ये वीडियो देखने के लिए आपको बार बार धन्यवाद। Thank you.